हेलो दोस्तों, मेरा नाम है एजाज और आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि Online job kaise dhunde. तो दोस्तों, अगर आप लोगों की पढ़ाई भी पूरी हो चुकी है और अगर आप लोग घर बैठे नौकरी ढूंढना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। और अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि नए वीडियो की अपडेट आप तक पहुँच सके। तो दोस्तों, जब भी हमारी पढ़ाई पूरी हो जाती है या फिर हमारी डिग्री हमने कंप्लीट कर ली होती है तो हमारे सामने एक ही ऑप्शन आता है, वो होता है जॉब ढूंढने का। अक्सर ज़्यादातर लोग सरकारी यानी कि गवर्नमेंट जॉब के पीछे भागते हैं, लेकिन गवर्नमेंट जॉब में आपके हाथ आने के बहुत ही कम चांसेस होते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट जॉब में बहुत सारे लोग अप्लाई करते हैं। अगर एक हज़ार लोगों को लेना होता है तो उसमें तीन से चार लाख फॉर्म भरे जाते हैं। तो आप खुद सोच लीजिए कि गवर्नमेंट जॉब पाना कितना मुश्किल है। तो कुछ लोग ऐसे भी होते हैं कि जो अपनी डिग्री पूरी करने के बाद private job की तलाश करते हैं। तो दोस्तों, आज की डेट में private job की तलाश करना काफ़ी आसान हो चुका है। अगर आप गवर्नमेंट जॉब की ओर जाएंगे तो उसमें आपको एग्जाम देखना पड़ेगा, जिसका बहुत ही बड़ा सिलेबस होता है, और अगर आप एग्जाम में कट ऑफ मार्क्स से पास नहीं होते हैं तो फिर आपको नहीं लिया जाता है। लेकिन प्राइवेट जॉब्स में आप अप्लाई कर सकते हैं अपनी स्किल के बेस पर, अपने इंटरव्यू के बेस पर। तो दोस्तों, private job आप घर बैठे कैसे ढूंढ सकते हैं और कैसे इसका पता लगा सकते हैं, इसी के बारे में हम प्रैक्टिकल में भी जानेंगे कि कैसे करना है। तो दोस्तों, अगर private job की बात करें और ऑनलाइन naukari kaise ढूंढनी है इसकी बात करें तो दो वेबसाइट सबसे पहले आपकी नज़र में होनी चाहिए। दोस्तों, इंटरनेट पर काफ़ी सारी वेबसाइट है, लेकिन ये दो वेबसाइट बहुत ही अच्छी है और इसमें ज़्यादातर बंदे नौकरियां ढूंढते हैं। तो पहली जो वेबसाइट है उसका नाम ही है naukari डॉट कॉम और दूसरा है फेसबुक। तो आप लोगों ने इनका नाम भी सुना होगा लेकिन कभी अप्लाई नहीं किया होगा। तो इन दोनों वेबसाइट पर आप कैसे Online job ढूंढ सकते हैं इसके बारे में हम प्रैक्टिकल में जानेंगे। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं कि naukari डॉट कॉम से Online job kaise dhunde सकते हैं। तो दोस्तों, अब आप लोग मेरी मोबाइल स्क्रीन पर आ चुके हो और यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि हमने अपने फ़ोन में naukari डॉट कॉम का ऐप इंस्टॉल कर रखा है। तो आपको भी अपने गूगल प्ले स्टोर पर जाना है और वहां जाकर सर्च करना है naukari डॉट कॉम। तो आपके सामने इस तरह की एक एप्लीकेशन आ जाएगी, इसको आपको अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है। तो दोस्तों, यहाँ पर आप चाहे तो इसके रिव्यू भी पढ़ सकते हैं और देख सकते हैं कि यहाँ पर वन मिलियन से ज़्यादा लोगों ने इसको रिव्यू दिया हुआ है, जो कि 4.4 स्टार इसकी रेटिंग है और 10 मिलियन से भी ज़्यादा लोग इसे डाउनलोड कर चुके हैं। यहाँ पर आप किसी के रिव्यू पढ़ना चाहे तो वो भी पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप जॉब ढूंढने के लिए जा रहे हैं तो ऑनलाइन घर बैठे जॉब ढूंढने का सबसे आसान तरीका है naukari डॉट कॉम ऐप को अपने फ़ोन में इंस्टॉल करें। आगे इस naukari डॉट कॉम में आपको रजिस्टर कैसे करना है इसके बारे में हम आगे बात करते हैं।
तो दोस्तों जैसे ही आप naukari डॉट कॉम के ऐप को अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेते हैं और उसे ओपन करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह की स्क्रीन आ जाती है। यहाँ पर आपसे लिखा हुआ है कि रजिस्टर फ्री और लॉगिन। तो दोस्तों अगर पहले से ही आपका नौ-, naukari डॉट कॉम पर अकाउंट है तो आपको यहाँ पे लॉगिन करना है और अगर अकाउंट नहीं है तो आपको रजिस्टर फ्री के बटन पर क्लिक करना है। आप चाहे तो यहाँ पर रजिस्टर गूगल के ईमेल आईडी और फेसबुक के अकाउंट से भी यहाँ पर लॉगिन कर सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर रजिस्टर फ्री देंगे क्योंकि मुझे आपको सिखाना है कि इस पर रजिस्टर कैसे करना है। तो हम यहाँ पर रजिस्टर फॉर फ्री पे क्लिक कर देंगे तो उसके सामने आपके सामने इस तरह की स्क्रीन आ जाएगी। यहाँ पर भी आप चाहे तो डायरेक्ट गूगल या फेसबुक से कनेक्ट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको रजिस्टर करना है तो आपको सबसे पहले फुल नेम का ऑप्शन है, वहाँ पर आपको अपना नाम लिख देना है। उसके बाद ईमेल एड्रेस में अपनी कोई भी ईमेल आईडी डाल देनी है। क्रिएट पासवर्ड, आपको एक पासवर्ड बना लेना है ताकि जब भी आप इसमें लॉगिन करें तो आपको उस पासवर्ड के द्वारा आप इस पर लॉगिन हो सके। उसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर देना है। उसके बाद नीचे यहाँ पे एक चीज़ लिखी हुई है कि send me important updates on WhatsApp. तो दोस्तों naukari डॉट कॉम से जुड़ी हुई कोई भी अपडेट अगर आप अपने व्हाट्सएप नंबर पे पाना चाहते हैं तो यहाँ पर इस बटन को टिक कर दीजिए और उसके बाद रजिस्टर के बटन पर आपको क्लिक कर देना है। तो दोस्तों जैसे ही आप वो क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक नई टैब ओपन हो जाएगी जिसमें बताया जाएगा कि let start building your profile. तो यहाँ पे आपको बताया जा रहा है कि अब आपको अपनी प्रोफाइल बनानी होगी। तो यहाँ पे दोस्तों दो तरीके, इसमें सबसे पहला लिखा हुआ है कि I am a student और हैव नेवर वर्केड। अगर आप फ्रेशर स्टूडेंट है तो आपको पहले वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और अगर आप वर्किंग प्रोफेशनल है तो आपको दूसरे वाले पर टिक करना है। यानी कि अगर आप किसी कंपनी में काम करते हो, किसी एजेंसी में काम करते हो और आपको थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस है जॉब का तो आपको सेकंड नंबर को सिलेक्ट कर लेना है। लेकिन यहाँ पर हम बिल्कुल फ्रेशर है तो हम सबसे पहले वाले यानी कि I am a student पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही उस पर हम क्लिक कर देंगे तो हमारे सामने नई स्क्रीन ओपन हो जाएगी जिसमें हमसे पूछा जाएगा कि हमारी करंट सिटी कौन सी है। तो हमें यहाँ पर हमारी करंट सिटी और स्टेट डाल के नेक्स्ट के बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही हम नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करेंगे तो हमसे हमारी एजुकेशन डिटेल्स भी पूछी जाएगी। यहाँ पर आपने जो भी ग्रेजुएशन किया हो वो आप डाल सकते हैं। अगर आप डॉक्टर हो, पीएचडी की है आपने, या फिर आप पोस्ट ग्रेजुएट है, आपने ग्रेजुएट और डिप्लोमा किया है, या फिर आपने क्लास तक ही पढ़े हो आप, तो आप वहाँ पर अपने हिसाब से अपनी एजुकेशन डिटेल डालकर नेक्स्ट के बटन पे क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही आप अपनी एजुकेशन डिटेल डाल देते हो, जैसे कि मैंने यहाँ पे ग्रेजुएट और डिप्लोमा को सिलेक्ट किया है, उसके बाद आपको नेक्स्ट के बटन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर 16 मोर ऑप्शन भी है, अगर आप चाहे तो उसमें भी देख सकते हैं कि आपने कौन सी फील्ड चुनी है और उस हिसाब से जो भी फील्ड आपने चुनी है उसको आप अपनी एजुकेशन डिटेल में शामिल कर लीजिए और नेक्स्ट के बटन पर क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप इतना काम कर देते हो तो उसके बाद आता है के स्किल का, मतलब आप में कौन कौन सी स्किल है ये आपको यहाँ पे बताना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल, क्या अगर आपको सेल्स आती है, आपको मार्केटिंग आती है, या फिर जो भी आपकी स्किल है, जो भी काम आपको आता है, उसका कीवर्ड आपको यहाँ पे टाइप your skill में लिख देना है। जैसे ही आप अपनी स्किल लिख देते हो तो आपको नेक्स्ट के बटन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपसे आपका वर्क प्रेफरेंस पूछा जाएगा। तो जो भी आपका वर्क लोकेशन है, मतलब आप चाहते हो कि कौन सी सिटी में कौन सी जगह पे आप नौकरी करना पसंद करोगे, उस सिटी का नाम आपको यहाँ पे डाल देना है। अगर आप कहीं रहते हो, फॉर एग्जांपल अगर आप मुंबई में रहते हो तो आप यहाँ पर मुंबई की लोकेशन डालोगे, क्योंकि वहीं पर आपको नौकरी चाहिए। तो जहाँ पर भी आपको नौकरी पाने की इच्छा हो उसका डिटेल आपको यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद सैलरी आपको रुपी में चाहिए या डॉलर में, ये पर ईयर के हिसाब से सैलरी आपको डाल के नेक्स्ट के बटन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों एक ऑप्शन आएगा कि अपलोड योर रिज्यूम। तो दोस्तों अगर आप लोगों को रिज्यूम बनाना नहीं आता तो मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ताकि रिज्यूम कैसे बनाते हैं वो मैं आपको सिखा सकूँ। तो दोस्तों रिज्यूम आपको बना लेना है और अपना रिज्यूम यहाँ पर अपलोड कर देना है। आप चाहे तो डायरेक्ट मोबाइल से या फिर अपने गूगल ड्राइव और ड्रॉप बॉक्स से यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। अगर आप चाहे तो इसे बाद में देने के लिए I will email my resume later के बटन पर क्लिक कर दीजिए और आगे बढ़ जाइए। तो दोस्तों रिज्यूम बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप ऑनलाइन कोई भी जॉब तलाश रहे हो तो रिज्यूम आपके लिए बहुत ही मायने रखता है। तो रिज्यूम बनाना आप सीख लीजिए या फिर अपना रिज्यूम बनाना तो कम से कम आपको आना चाहिए अगर आप नौकरी ढूँढने जा रहे हैं तो। तो मुझे सिर्फ एक कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको सिखा दूंगा कि रिज्यूम भी कैसे बनाते हैं। तो उसके आगे आप जाएंगे तो यहाँ पर आपका प्रोफाइल लगभग कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे मेरा नाम दिख रहा है और आपको दिख रहा होगा नीचे लिखा हुआ है your profile is active now. तो हमारा प्रोफाइल हमने एक्टिव कर दिया है। तो एक्टिव करने के बाद यहाँ पर आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे लिखा होगा स्टार्ट jobsearch. तो आपको naukri डॉट कॉम पे अपना प्रोफाइल कंप्लीट करने के बाद स्टार्ट jobsearch के बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस बटन पर क्लिक करोगे तो आपके सामने एक इस तरह की स्क्रीन खुल के आ जाएगी। इसमें आपको जो भी जॉब चाहिए और जो भी सिटी में चाहिए यानी कि लोकेशन में, उसको क्लिक करके सर्च कर देना है। यानी कि मान लीजिए कि आप अकाउंटेंट हो और आपको अकाउंटेंट की जॉब चाहिए तो आपको टाइप here to search में अकाउंटेंट लिखना है। लोकेशन में जो भी लोकेशन पर आप जॉब चाहते हैं, फॉर एग्जांपल अगर आप मुंबई में चाहते हैं जॉब तो यहाँ पर मुंबई लोकेशन डाल देना है और उसके बाद सर्च जॉब पर क्लिक कर देना है। तो आपके सामने जो भी अकाउंटेंट के रिलेटेड जॉब होगी मुंबई में वो naukri डॉट कॉम आपको दिखाएगा और वहाँ से आप किसी भी जॉब पर अप्लाई कर सकते हो। यह सिर्फ दो मिनट का काम है। यहाँ पर आप वेबसाइट से ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। तो दोस्तों अब आप लोगों को पता चल चुका होगा कि naukri डॉट कॉम पर रजिस्टर कैसे करते हैं और naukri डॉट कॉम से जॉब के लिए अप्लाई कैसे करते हैं, और साथ ही में यह भी पता चल गया होगा कि ऑनलाइन naukri डॉट कॉम से आप job kaise dhunde सकते हो। तो दोस्तों अब हम जान लेते हैं फेसबुक के बारे में कि फेसबुक से आप naukari kaise dhunde सकते हो। तो दोस्तों नौकरी ढूंढने का दूसरा तरीका है फेसबुक के माध्यम से। दोस्तों आपको अपने फेसबुक अकाउंट को ओपन करना है और वहां पर आपको मेनू बार में आ जाना है। जैसे ही आप मेनू बार पे आएंगे तो वहां पर आपको जॉब्स का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा उस पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर मैंने जॉब्स के ऑप्शन पर क्लिक कर दिया है। तो यहाँ पर आपको अपना जो भी सिटी है उसे सिलेक्ट कर लेना है। फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे राजकोट लिखा हुआ है तो राजकोट आपको सिलेक्ट कर देना है। उसके बाद अप्लाई पर क्लिक कर देना है। तो राजकोट सिटी के आसपास डेढ़ सौ किलोमीटर के अंतर में जो जो भी जॉब्स होगी वो आपको यहाँ पे दिखाई जाएगी। आपको बस इन जॉब्स के ऊपर क्लिक कर देना है और यहाँ से अप्लाई नाउ के बटन पर क्लिक करके इन जॉब के लिए अप्लाई कर देना है। तो दोस्तों फेसबुक से भी आप चाहे तो अपने जो भी सिटी है वहाँ के आसपास के इलाकों में कौन कौन सी जॉब है वो आप पता लगा सकते हैं। तो दोस्तों ये भी एक अच्छा तरीका है घर बैठे ऑनलाइन नौकरी ढूंढने का। तो दोस्तों अब मैंने आप लोगों को बता दिया है कि naukri डॉट कॉम से और फेसबुक से आप ऑनलाइन नौकरी कैसे ढूंढ सकते हैं और कैसे उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अब हमें जाननी पड़ेगी कुछ और बातें। तो दोस्तों अगर आप ऑनलाइन नौकरी ढूंढते हो तो ऑनलाइन नौकरी ढूंढते समय आपको ध्यान रखने वाली कुछ बातें भी मैं आपको बताना चाहता हूँ। तो दोस्तों ऑनलाइन में आपके साथ फ्रॉड करने वाले लोग बहुत ही ज़्यादा बैठे हैं, तो आपको थोड़ा सा संभल कर रहना होगा। अगर कोई आपको कॉल करके नौकरी के लिए पैसे देने को बोलता है तो आपको सावधान हो जाना है, क्योंकि कोई भी कंपनी आपसे पैसे नहीं मांगती नौकरी के लिए। नौकरी कंपनी को सिर्फ एम्प्लॉय की ज़रूरत पड़ती है, इसके लिए वो आपसे कुछ पैसे की डिमांड नहीं कर सकती। तो दोस्तों ऑनलाइन में बहुत सारे ऐसे फ्रॉड होते हैं कि आपसे पैसे ठग लिए जाते हैं, तो आपको इस बात का हमेशा ध्यान रखना है। और अगर कोई व्यक्ति आपसे पैसे मांग रहा है तो आपको उसमें नहीं पड़ना है। तो दोस्तों ये कुछ जानकारी थी जो मैं आपको बताना चाहता था। अगर आप ऑनलाइन नौकरी ढूंढ रहे हो कहीं भी, कहीं भी अगर naukri डॉट कॉम से या फिर फेसबुक से, तो इस बात का जरूर ध्यान रखने का कि आपके साथ भी ये फ्रॉड हो सकता है। तो आपको कभी भी किसी को पैसे देकर नौकरी नहीं लेनी चाहिए। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा और व्हाट्सएप ग्रुप में और भी अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर जरूर कीजिएगा। और ऐसे ही इन्फॉर्मेशनल वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि जब भी कोई नया वीडियो मैं अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और इस वीडियो से संबंधित किसी भी तरह का प्रश्न पूछने के लिए नीचे कमेंट करें। दोस्तों अगर आप लोग चाहते हो कि आपके किसी टॉपिक के ऊपर भी मैं कोई वीडियो बनाऊं तो वो टॉपिक आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो।